हिंदी में UPSC की तैयारी से संबंधित प्रोग्राम्स को देखने के लिए सब्सक्राइब करें StudyIQ IAS Hindi.
आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है StudyIQ के हिंदी यूट्यूब चैनल पे। नाम है मेरा अभिनव कुमार बोहरे और आप सभी के लिए एक इंपॉर्टेंट न्यूज़ है। न्यूज़ क्या है तो सरकार का और भारत के लिए एक बड़ा अचीवमेंट, जहां भारत ने जो है वो इनॉग्रेट करना है, प्राइम मिनिस्टर नरेंद्र मोदी को इनॉग्रेट करना है बेसिकली एक प्रोजेक्ट को। प्रोजेक्ट 2016 में स्टार्ट हुआ था, नाम है इसका Atal Setu और ये कनेक्ट करने वाला है मुंबई के दो ऐसे भागों को जिनके बीच की दूरी पहले भले ही सड़कों पर ज़्यादा ना हो पर समय यात्रा के अनुसार लगभग दो घंटे की ये दूरी हुआ करती थी, जो आज के समय 16 मिनट में तय की जा सकती है। अगर मैं आपको इसे मैप पर दिखाना चाहूँ तो आप यहाँ मेरे पीछे देख पाएंगे, ये जो एरिया है ये मैप है बेसिकली महाराष्ट्र का, और ये जो पोर्शन आप देख रहे हैं ये पोर्शन है बेसिकली नवी मुंबई का। ये नवी मुंबई का पार्ट है और इस तरफ आपको जो दिखाई देगा ये साउथ मुंबई है। याद रखिए साउथ मुंबई का एरिया काफ़ी फेमस है, काफ़ी लोग यहाँ विजिट करने आते हैं, टूरिज्म के लिए भी काफ़ी इंपॉर्टेंट है। और इस क्षेत्र में आपको कुछ बहुत इंपॉर्टेंट चीज़ें दिखाई देंगी, जैसा आप यहाँ पीछे देख पाएंगे, यहाँ पे आपको जो है वो एक गेटवे ऑफ इंडिया दिखाई देता है। इसी के साथ यहाँ पर आपको अंधेरी का एरिया और वो सारा प्लेसेस जो काफ़ी ज़्यादा फेमस हैं, आगे मैं इस वीडियो में चर्चा भी करूंगा। यहाँ से जो नवी मुंबई का एरिया है उसे कनेक्ट करने का एक अल्टरनेटिव पाथ बेसिकली गवर्नमेंट के द्वारा जो है प्रपोज करा गया है, प्रपोज करा गया था। आज के समय जो है उसका इनॉग्रेशन है, आज नरेंद्र मोदी इसको इनॉग्रेट करेंगे। चलिए हम इस डिस्कशन को आगे बढ़ाते हैं। आ, अगर मैं आपसे कहूं तो कुछ इस प्रकार से आप इसे देख पाएंगे कि ये जो प्लेस है यहाँ पे Atal Setu इसका नाम रखा गया है। लगभग 21.8 किलोमीटर इसकी जो है वो लंबाई है। खास बात क्या है तो खास बात यह है कि इसकी लंबाई का लगभग लगभग 16.1 किलोमीटर का जो एरिया है ये सागरी क्षेत्र से गुजरेगा और यहाँ पर जो है ये पुल लगभग 16.1 किलोमीटर जो है वो ट्रेवल करने वाला है सागरी एरिया में। ये कनेक्ट किसे करेगा तो जैसा मैंने आपको बताया साउथ मुंबई का जो एरिया है उसे नवी मुंबई से कनेक्ट करने का ये जो है वो प्रोजेक्ट है जो कंप्लीट हो चुका है। यहाँ पे आपको कोलाबा दिखाई देगा, गेटवे ऑफ इंडिया दिखाई देगा। ये प्रोजेक्ट के बारे में अगर मैं आपको एक ब्रीफ इसकी हिस्ट्री के बारे में डिस्कस करूं तो 1960 से आप सोच कर देखिए, 1960 के दशक से इसके बारे में चर्चा थी कि इन दोनों प्लेसेस के बीच में डिस्टेंस फिजिकली ज्यादा ना भी हो तो भी प्रैक्टिकलिटी में अर्थात व्यवहारिकता में डिस्टेंस काफी ज्यादा महसूस हो रहा है। अब इसके लिए जो रिपोर्ट थी, यानी कि ये प्रोजेक्ट पॉसिबल है, इसकी जो रिपोर्ट थी, ये रिपोर्ट आने में लगभग लगभग 30 से 35 सालों का समय हो गया, लग गया कि हाँ ये पॉसिबल है इस एरिया में कंस्ट्रक्ट करना। इसके पश्चात कंस्ट्रक्शन के लिए जो है वो टेंडर्स मंगाए गए, कुछ अदर प्रॉब्लम्स थी जिनके सोल्यूशन के बाद एंड ऑफ the day 2016 में इसका कंस्ट्रक्शन जो है वो स्टार्ट हो पाया। जैसा हमने डिस्कस करा कि अभी के समय जो यात्रा है इन दो प्लेसेस के बीच में ये यात्रा लगभग दो घंटे का समय लेती है, जो अब आने वाले टाइम पे जो है वो 16 मिनट में तय की जा सकती है। पर यहाँ मैं एक डायमेंशन इसमें ऐड करना चाहता हूँ, क्या ये जो प्रोजेक्ट है, क्या इस सड़क का, इस ब्रिज का उपयोग हम आप जैसे लोग जो है वो डायरेक्टली कर पाएंगे, या किस प्रकार से इसका एक्सेस होगा, क्या उसके चार्जेस होंगे, ये सब भी हम डिस्कस करेंगे। अगर हम आगे बढ़ें थोड़ा चर्चा में, तो आप मेरे पीछे देख पाएंगे कि ये जो प्रोजेक्ट है, इस प्रोजेक्ट की कॉस्ट लगभग जो बताई जा रही है ये नियर अबाउट जो है वो 18,000 करोड़ के आसपास कहीं पर इसका जो है वो कॉस्ट आता है। लेकिन याद रखिए इसमें हमारा जो कोलैबोरेशन है वो जापान के साथ है, और जापान के साथ हमारा कोलैबोरेशन इसीलिए भी इंपॉर्टेंट है क्योंकि जापान का भारत में इन्वेस्टमेंट ये कोई नई बात नहीं है। काफ़ी समय से एशिया का एकमात्र ऐसा डेवलप्ड नेशन जो भारत का एक फ्रेंड नेशन भी है, उसका कंट्रीब्यूशन लगातार भारत में बढ़ा है। चाहे वो रेल नेटवर्क की बात हो, बुलेट ट्रेन की बात हो, टेक्नोलॉजी शेयरिंग की बात हो, उन सभी में जापान ने जो है वो इंडिया का अच्छा साथ दिया है, अच्छा कोऑर्डिनेशन है भारत और जापान के बीच में। इसके साथ ही आप देखेंगे कि जो लेबर है, लगभग लगभग आप पाएंगे यूपी और बिहार के ही लेबर्स ने इसमें जो है पार्टिसिपेट करा। आप पाएंगे लगभग पचहत्तर हजार के आसपास जो है वो लेबर्स का इसमें कंट्रीब्यूशन रहा। और साथ ही ये जो प्रोजेक्ट है, इस प्रोजेक्ट का टोटल जो कॉस्ट रहा भारत को, वो अभी के केस में भले ही हमें इस नंबर के आसपास दिख रहा हो, पर इसका कॉस्ट पहले कुछ कम होने की उम्मीद थी, बट ड्यू टू पेंडेमिक का एक एरा, भारत में पेंडेमिक और पूरे वर्ल्ड ने पेंडेमिक इसे फेस करा, इस कारण इसका जो कॉस्ट है नियर अबाउट 12 से 15 परसेंट इंक्रीज भी हुआ है। अगर हम इसके बारे में और एक चर्चा करें तो आप मेरे पीछे देख पाएंगे कि ये जो प्रोजेक्ट है, ये प्रोजेक्ट बेसिकली दो पार्टीज आप कह सकते हैं, दो तरीकों से इसे रन करा गया है। एक जो जापान के साइड से सपोर्ट था वो नो डाउट एक मैसिव सपोर्ट था जापान के साइड से भी, बट इंडिया के साइड से जो इंस्टीट्यूशन इसके लिए वर्क कर रहा था वो इंस्टीट्यूशन था बेसिकली मुंबई का मेट्रोपॉलिटन रीजनल डेवलपमेंट अथॉरिटी। ये अथॉरिटी और साथ में जापान का हमारे लिए सपोर्ट, ये एक आप कह सकते हैं ऐसा प्रोजेक्ट रहा जिसमें इंडिया को काफ़ी समय से, जिसका इंडिया को काफ़ी समय से इंतजार भी था और काफ़ी लंबे टाइम से इसकी डिमांड भी थी। इसका एक रीज़न मैं अगर आपको बताऊं तो कभी सर्च करिएगा इस चीज़ को कि मुंबई में जो जो रोड नेटवर्क है इसकी डेंसिटी दिल्ली, मुंबई या अदर जो सिटीज़ आप देखते हैं उनके कंपैरिजन में कितनी है, तो शायद आपको दिखाई देगा कि लगभग लगभग पाँच से छः गुना सड़कों की डेंसिटी आपको देखने को मिलती है इंडिया के अदर मेट्रोपॉलिटन सिटीज़ में एज कंपेयर टू मुंबई। ये उसे एक उस गैप को ओवरकम करने का एक प्रयास आप कह सकते हैं भारत सरकार के द्वारा करा गया है। फाइन। इसी के साथ अगर हम आगे बढ़ें तो आप पाएंगे कि ये जो प्रोजेक्ट है, इस प्रोजेक्ट के रिलेटेड कुछ ऐसे डायमेंशंस, कुछ ऐसे तथ्य जो आपके एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से और एक अवेयर सिटीजन के फॉर्म में भी हमारे लिए इंपॉर्टेंट है, उनके बारे में अगर हम चर्चा करें तो आई थिंक आप सभी ने सुना होगा।
कि जो बड़े हाईवेज होते हैं, या बड़े रोडवेज होते हैं, उन रोडवेज में एक बड़ी समस्या देखने को मिलती है अक्सर कि वहां पर टोल प्लाजा की एक बड़ी समस्या होती है। बड़ी बड़ी कतारें लगती हैं, बड़े बड़े जो है वो जैम लगने को लगने की संभावना यहाँ पर हमेशा दिखाई देती है। अब इससे बचने के लिए जो है एक नई प्रणाली का उपयोग करा गया है। कौन सी है वो प्रणाली? तो आप मेरे पीछे शायद देख पाएंगे, ओपन रोड जो टोलिंग सिस्टम है इसका उपयोग करा गया है। ये जो सिस्टम है बेसिकली ये सिंगापुर के सिस्टम से इंस्पायर्ड है। यहाँ पर लंबी कतारें आपको देखने को बिल्कुल नहीं मिलेंगी। होगा क्या? होगा ये कि यहाँ पर जो टोल प्लाजा का सिस्टम है उसे बदल कर कतार के बजाय जो स्कैनिंग प्रणाली है उसका उपयोग करा जाएगा और फास्टैग प्रणाली का एक एडवांस फॉर्म जो है यूज होगा, जिससे हमें ज़्यादा समय भी नहीं लगेगा उस चीज़ को ट्रैवल करने में, उस डिस्टेंस को ट्रैवल करने में, जर्नी भी स्मूथ होगी और जो वर्किंग एक्सपीरियंस है और जो ट्रैवलिंग एक्सपीरियंस है ये दोनों ही इंक्रीज होगा। इसी के साथ अगर हम इस चर्चा को थोड़ा आगे बढ़ाएं तो I think आप सभी के दिमाग में एक डाउट ज़रूर आ रहा होगा। आप सभी अगर थोड़ा UPSC की जर्नी में थोड़ा आपने आगे ट्रैवल करा हो तो I think आप सभी को पता होगा कि बेसिकली भारत में और हर एक कंट्री के अंदर जब भी कभी इंफ्रास्ट्रक्चर प्रोजेक्ट और रन करने की बात होती है तो उस समय पर एक समस्या आती है, वो है मरीन लाइफ की। यानी कि अगर हम ब्रिजेस का कंस्ट्रक्शन करते हैं सागरी एरिया में तो वहाँ मरीन लाइफ पर इंपैक्ट आता है। उसके बारे में भी इस प्रोजेक्ट पर जो है वो खासा ध्यान दिया गया है। उस पर चर्चा करने से पहले हम इस बात पर थोड़ी चर्चा करते हैं कि जो Atal Setu है क्या ये हम सभी के लिए डायरेक्टली एक्सेसिबल है? तो देखिए, मैं स्पष्ट तौर पर अगर बात करूं तो आप मेरे पीछे देख पाएंगे कि ये जो Atal Setu है ये टू व्हीलर्स के लिए ओपन नहीं होगा। यानी कि समुद्र सेतु, माफ कीजिएगा, Atal Setu जो है ये मेनली फोर व्हीलर्स के लिए, बड़े कमर्शियल व्हीकल्स के लिए और इत्यादि, इनके लिए ज़्यादा महत्वपूर्ण होगा। इसके साइड से, भारत सरकार के साइड से एक जो है वो गाइडलाइन भी बताई गई है, एक इंस्ट्रक्शंस भी कह सकते हैं वो बताए गए हैं कि किस किस के लिए जो है ओपन होगा। ये मोटरसाइकिल्स के लिए, मोपेड के लिए, थ्री व्हीलर्स के लिए, ऑटो रिक्शा, ट्रैक्टर्स या अदर इसी प्रकार के व्हीकल्स, इनके लिए ये जो है ये ओपन नहीं होगा, ये अलाउड नहीं होंगे। यानी कि जो अदर व्हीकल्स हैं इसके अलावा, इस लिस्ट के अलावा वो व्हीकल्स जो है इस प्रोजेक्ट को, इस रोड को बेहतर तरीके से एक्सेस कर पाएंगे। लगभग सिक्स लेन का ये रोड होगा और ये जो है वो दो एरिया, जैसा हमने डिस्कस करा कि जो नवी मुंबई का एरिया है और जो साउथ मुंबई का एरिया है, इसे कनेक्ट करेंगे। इसी चर्चा को चलिए आगे बढ़ाते हैं। अगर मैं आपसे कहूं कि जो चर्चा इससे कुछ समय पहले हमने करी थी, अर्थात सागरी क्षेत्र पर इसका किस प्रकार से इंपैक्ट आएगा, तो अगर हम इसे देखें आप पाएंगे कि रात के समय यात्रा के लिए जो स्पेशल अरेंजमेंट करा गया है, ये अरेंजमेंट आप यहाँ मेरे पीछे देख पाएंगे, लगभग बारह सौ के आसपास जो है, एग्जैक्ट नंबर अगर हम करें तो बारह सौ बारह के आसपास जो है वो लाइट पोल्स लगाए गए हैं और ये एक स्पेशल टाइप के लाइट पोल्स हैं। ये जो लाइट पोल्स हैं इनकी लाइट को इस तरीके से और इन पोल्स को इस तरीके से डिजाइन करा गया है कि इनकी जो लाइट है वो सागर वाले भाग में, अर्थात जहां पर रोड है वहां पर ज्यादा पड़े, बजाय इसके कि उसकी लाइट जो है इफेक्ट करे सागर वाले एरिया को। ब्रिज जरूर सागर पर है।
पर उसका इफेक्ट जो है वो मरीन एरिया पे कम से कम आए, इसका ध्यान रखा गया है। अगर मैं आपको दिखाने का प्रयास करूं तो आप सभी जो है वो आसानी से इस चीज़ को देख पाएंगे कि ये जो प्रोजेक्ट है इसमें जो इस स्थान पर आप लाइटिंग देख रहे हैं इसका बहुत ज़्यादा इंपैक्ट आपको सागरी एरिया में दिखाई नहीं देगा। चलिए हम इसे अगर और थोड़ा सा डिटेल में समझें तो इस एरिया की जो मरीन डाइवर्सिटी है उसके बारे में आप हमें कमेंट सेक्शन में बताने का प्रयास करें कि कौन-कौन से ऐसे जीव हैं, कौन-कौन से ऐसे मरीन लाइफ है जो इस एरिया में देखने को मिलती है। आपका ध्यान आकर्षित करने के लिए और आपको एक जेन्युइन हिंट देने के लिए अगर मैं कहूं तो यहाँ फ्लेमिंगोज काफ़ी मिलते हैं। फ्लेमिंगोज प्रवासी पक्षियों की कैटेगरी में आते हैं और ये पक्षी जो है यहाँ खासी संख्या में देखने को मिलते हैं। अब अगर हम आगे बढ़ते हुए इस बारे में चर्चा करें कि इस प्रोजेक्ट की और कौन-कौन सी कठिनाइयां रही थी, कौन-कौन सी ऐसी समस्याएं रही थी इस प्रोजेक्ट से रिलेटेड, तो यहाँ मैं आपका ध्यान तीन चीज़ों की ओर आकर्षित करना चाहूँगा। याद रखिए कि इस प्रोजेक्ट के समय जब इसका कंस्ट्रक्शन करा जा रहा था, सबसे बड़ी प्रॉब्लम तो ये थी कि हाईली पॉपुलेटेड एरिया है, जनसंख्या घनत्व काफ़ी ज़्यादा है, कंस्ट्रक्शन में हमें बहुत सारी चीज़ों का ध्यान रखना पड़ता है। बट साथ में जो सागरी एरिया है ये काफ़ी ज़्यादा शैलो नहीं है, पर्याप्त गहराई है। यहाँ पर अगर मैं आपको बताऊं तो जो सागर के पिलर्स हैं, जो ब्रिज के पिलर्स हैं, उन्हें स्टैब्लिश करने के लिए नियर अबाउट सैंतालीस मीटर की खुदाई करनी पड़ी थी और उसके बाद जो है वो इसके ऊपर ब्रिज कंस्ट्रक्ट करा गया है, पहली चीज। और दूसरी चीज यहाँ मैं आपका ध्यान आकर्षित करना चाहूंगा, ओएनजीसी, ओएनजीसी एक कंपनी है, आई थिंक आप सभी अवेयर होंगे, बार जो एक हमारा न्यूक्लियर पावर प्रोजेक्ट है यहाँ पर, ये जो है ऐसी कंपनीज यहाँ पर एस्टेब्लिश है, ऐसे इंस्टीट्यूशंस यहाँ पर एस्टेब्लिश है, इनकी पाइपलाइंस जो है यहाँ पर एस्टेब्लिश हैं। अब अगर आप इस एरिया में ऐसी मैसिव कंस्ट्रक्शन करते हैं तो ये कंस्ट्रक्शन कहीं ना कहीं हमारे लिए जो है वो एक बिग चैलेंज होता है। अदरवाइज ऐसे कंस्ट्रक्शंस में कई बार डिस्ट्रक्शन की भी संभावना रहती है। एग्जाम्पल्स हमारे सामने बहुत सारे हैं वर्ल्ड में जहां पर ऐसे ब्रिजेस का, ऐसे पॉपुलेटेड एरिया में ऐसे ब्रिजेस का कंस्ट्रक्शन कई बार जो है मैसिव डिस्ट्रक्शन लेकर आया है। इसका अगर मैं एग्जांपल दूं तो जर्मनी के टाइम पर जब कैनाल का प्रोजेक्ट रन करा जा रहा था, आज से करीब 25-30 साल पहले की घटना है, वहां पर मैसिव डिस्ट्रक्शन देखने को मिला था। अब इस प्रकार की जो घटनाएं हैं, इस प्रकार की जो स्थिति है, ये कई बार प्रॉब्लमेटिक होती है। इसी के साथ ये भी याद रखिए कि ये जो प्रोजेक्ट है इसका कॉस्ट हमें पहले बहुत ज़्यादा लग रहा था जब तक हमने इसका एस्टिमेशन जो है वो एक्सपर्ट्स के थ्रू नहीं निकाला था। नो डाउट अभी भी ये कॉस्ट काफ़ी ज़्यादा है, काफ़ी मैसिव है, बट फिर भी इन अ नटशेल हम कह सकते हैं कि हमने जो अचीव करा है ये वर्ल्ड के कंपैरिजन में ये कॉस्ट काफ़ी कम है। याद रखिए कि लगभग लगभग ये जो है वर्ल्ड का ट्वेल्थ लॉन्गेस्ट मरीन ब्रिज होगा, सागर में, सागरी क्षेत्र में आने वाला ब्रिज होगा। और भारत के लिए ये जो है ये आप पाएंगे कि ये इंडिया के केस में इंडिया का लॉन्गेस्ट होगा। यहाँ मैं आपका ध्यान इस बात पर भी आकर्षित कराना चाहूँगा कि Atal Setu नाम से आपको कंफ्यूज नहीं होना है। Atal Setu नाम से गोवा में भी एक जो है वो ब्रिज है। इसी प्रकार से आपको जो है कुछ और ब्रिजेस भी दिखेंगे।
बट जब कभी एग्जाम में इससे रिगार्डिंग प्रश्न करा जाएगा तो वहां मेंशन होगा रिसेंटली जो कंस्ट्रक्शन हुआ है उसके बारे में। अगर हम इसे एक नटशेल करें तो हम इसको इस तरीके से समझ सकते हैं कि ये जो कंस्ट्रक्शन है, ये जो इंडिया का अचीवमेंट है, ये कहीं ना कहीं ट्रांसपोर्टेशन और कम्युनिकेशन को इंक्रीज करेगा। ये जो प्रोजेक्ट है ये आने वाले समय में हमारी जो ट्रेड की एक्टिविटीज़ हैं उसे और भी ज़्यादा गति प्रदान करेगा। Before we use to end, आप सभी के लिए एक इंपॉर्टेंट अनाउंसमेंट है। अगर आप UPSC की तैयारी कर रहे हैं तो आप सभी के पास एक गोल्डन अपॉर्चुनिटी है। 2025 के लिए टारगेटेड पी टू आई बैचेस अर्थात prelims to interview batches StudyIQ ने लॉन्च कर दिए हैं। ये जो बैचेस हैं इनमें जो एडमिशन की लास्ट डेट है ये सिक्सटीन्थ ऑफ जैन है, यानी कि 16 जनवरी से जो है वो इसमें एडमिशन क्लोज हो जाएंगे। अगर आप तैयारी कर रहे हैं तो आपके लिए गोल्डन अपॉर्चुनिटी है, आप अपनी तैयारी को और भी ज़्यादा शार्प मैनर में प्रिवेल कर सकते हैं और भी शार्प मैनर में जो है उसे परस्यू कर सकते हैं। याद रखिए इसमें वन टू वन मेंटरशिप है, यानी कि आपको मेंटर अलॉट होगा जो आपको सारी वो समस्याएं जो आपको फेस करनी पड़ती हैं UPSC की जर्नी में उन सभी का प्रॉपर सोल्यूशन और गाइडेंस प्रोवाइड करेगा। थ्री आवर की लाइव क्लासेस होंगी और इसमें जो एस आई पी अर्थात सक्सेस इन प्रीलिम्स प्रोग्राम जो है वो इसमें इंक्लूडेड है, यानी कि आपके प्री के पहले आपका सारा सिलेबस भी कवर करा दिया जाएगा। अगर आपको कोई भी ऐसी समस्या आती है प्री से रिगार्डिंगली तो वो जो है इसमें सॉल्व हो जाएगी। साथ ही आपको जो क्लासेस मिलेंगी उसमें डाउट सेशंस होंगे, इंटरेक्टिव क्लासेस होती हैं, अर्थात क्लास के बीच में आप फैकल्टी के साथ इंटरेक्शन कर सकते हैं। आपको जो डाउट्स आता है उसे ऑडियो में, वीडियो में, चैट के माध्यम से आप लाइव क्लास में भी डिस्कस अपने फैकल्टी के साथ कर सकते हैं। साथ ही याद रखिए इसमें कैप का प्रोग्राम इंक्लूडेड होता है, अर्थात करंट अफेयर का डेली वन आवर का आपको वीडियो भी इसमें मिलेगा। तो ये एक पूरा कोर्स है, एक पूरा पैकेज है, वन ईयर के अप्रॉक्स इसका ड्यूरेशन होता है। ये आप तभी प्रिवेल कर पाएंगे जब आप जो है वो इस कॉस्ट पर तभी प्रिवेल कर पाएंगे जब आप जो है वो फैकल्टी कोड का यूज़ करते हुए जो है वो इसका पार्ट बनते हैं। याद रखिए फैकल्टी कोड फैकल्टी के अकॉर्डिंगली चेंज होता है, आप अपने फेवरेट फैकल्टीज़ का कोड यूज़ करिए, जैसा यहाँ मेरा मेंशन है ए के लाइफ कोड। ये कोर्स तभी आपको इस कॉस्ट पर मिलेगा। साथ ही अगर आप जो है वो 2024 के लिए आपका टारगेट है तो आपके लिए pre oriented crash course S I P अर्थात सक्सेस इन प्रीलिम्स प्लस के नाम से जो है वो अवेलेबल है। सेम चीज़ है कि आप फैकल्टी कोड का यूज़ करेंगे तभी आपको ये कॉस्ट जो है वो देखने को मिलेगा। यहाँ पर जो क्लासेस हैं वो 13 जनवरी से प्रारंभ हो जाएंगी और ये याद रखिए कि ये बैच प्री स्पेसिफिक होता है, लाइव क्लासेस इसमें भी मिलेंगी आपको और वो सारी सुविधाएं जो मैंने आपको बताया वो सब इसमें इंक्लूडेड है। बट पी टू आई जो बैच है उसमें एक स्पेशल फीचर है, 25 के लिए है, आपको ये चीज़ उसमें इंक्लूडेड होगी और साथ ही आपका एम आर पी प्रोग्राम अर्थात मेंस रेसिडेंशियल प्रोग्राम के तहत आपको रहवासी सुविधा भी प्रोवाइड करी जाएगी अगर आपका प्रिलिमिनरी एग्जामिनेशन क्वालिफाई होता है उस कंडीशन पे। चलिए, उम्मीद करता हूं आपके लिए वीडियो इन्फॉर्मेटिव रहा होगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Have a very nice day. Thank you.
Hindi में UPSC की तैयारी से संबंधित प्रोग्राम्स को देखने के लिए सब्सक्राइब करें StudyIQ IAS Hindi.